आप 40 की उम्र में दिखो 20 साल की तरह जवान, अगर हफ्ते में तीन बार करें ये काम। हेलो दोस्तों, आप सभी को beautymeseema में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा हम जानते हैं कि जब हम 30 की उम्र में पहुँचते हैं, हमारे चेहरे पर बारीक लकीरें, झुर्रियाँ, brown spots, age spots, pigmentation आने शुरू हो जाते हैं। उसके अलावा हमारे चेहरे की जो ग्लो है वो भी कहीं खो जाती है और हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डल और एजड लगती है। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही आसान और असरदार gharelu nuska जो आपके चेहरे की उम्र को घटा देगा, आपके चेहरे पे एक यूथफुल ग्लो और एक गोरापन लाएगा। तो आइए जानते हैं उस नुस्खे के बारे में। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए जो पहला इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट हमें चाहिए वो है ये पपैया। तो मैंने ये थोड़ा सा पका हुआ पपैया लिया है। पपैया में भरपूर मात्रा में विटामिन सी और अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड मौजूद है। अगर आप कोई भी एंटी एजिंग क्रीम्स यूज़ कर रहे हैं तो अगर आप उसके जो इंग्रेडिएंट्स का लिस्ट चेक करेंगे तो उसमें ये जो कंपाउंड होता है अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड, ये आपको मिलेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमें चाहिए वो है कॉफ़ी पाउडर। तो मैं आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर डालूंगी। ये डेड स्किन सेल्स को हटाता है और स्किन को पॉलिश और स्मूथ बनाता है। अब इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं मिलाऊंगी वो है कस्तूरी टर्मरिक, जिसको हम वाइल्ड टर्मरिक भी कहते हैं। आधा चम्मच ये हल्दी पाउडर डालूंगी। अब इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं मिलाऊंगी वो है शहद। शहद आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, झुर्रियों को दूर करता है और स्पॉट्स को भी हटाता है। तो एक चम्मच मैं शहद डालूंगी। और आखिरी में जो इंग्रेडिएंट इसमें मैं मिलाऊंगी वो है नींबू का रस। ये जो नींबू है ये एक ब्लीच की तरह काम करता है, स्पॉट्स को दूर करता है, जो कि एज स्पॉट्स है उनको दूर करता है। तो इन सारी चीज़ों को मैं एक मिक्सर में डाल के अच्छी तरह से ग्राइंड कर दूंगी। तो इसे लगाने से पहले आप अपने चेहरे को और गर्दन को साफ कर दीजिए गुलाब जल से। उसके बाद आप एक थिक पेस्ट लगाइए अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से। ये एक अल्टीमेट रेमेडी है आपके स्किन के लिए और ये थ्री इन वन पैक की तरह काम करता है। फेस स्क्रबिंग के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, फेस मसाज के लिए, या आप इसे एक फेस पैक की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो अच्छी तरह से लगाने के बाद आप छोड़ दीजिए इसे 10 से 15 मिनट तक सूखने के लिए। तो जैसा आप देख सकते हैं कि ये अभी पूरी तरह से सूख गया है। अभी आपको क्या करना है, आप अपने हाथों को गुनगुना पानी से भिगोकर इस तरह से रब कीजिए। ये स्किन को बेहद पॉलिश करता है, बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है। तो इसे एक से दो मिनट हल्के हाथों से रब करने के बाद आप इसे ठंडे पानी से धो दीजिए। तो इस नुस्खे को करने के बाद आप थोड़ा सा विटामिन ई ऑयल लीजिए। आप चाहें तो ये विटामिन ई ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा विटामिन ई ऑयल है, खासकर कि सर्दियों के मौसम के लिए। और नहीं तो आप ये जो ये वाला विटामिन ई कैप्सूल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं ये थोड़ा सा विटामिन ई ऑयल लूँगी और मैं अपने हाथों पे इस तरह से इसे मसाज करूँगी। तो ये जो नुस्खा मैंने अभी दिखाया है, ये जो दो स्टेप्स मैंने अभी आपको दिखाए, ये बहुत ही असरदार है। ये आपके चेहरे को कांतिमय बनाता है, चेहरे की चमक को बेहद बढ़ाता है। अगर आपके चेहरे पे जितनी भी झुर्रियाँ हैं वो सारे दूर हो जाएँगे, पिगमेंटेशन है या स्पॉट्स हैं, एज स्पॉट्स, तो वो भी इस नुस्खे से दूर हो जाएँगे। अगर आप इसे रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आपके चेहरे से ये 15 से 20 साल घटा देगा। बहुत ही असरदार है। आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ आपका रिज़ल्ट शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी सेहत का ख्याल रखिए। Take care and bye bye.